Student welcome my YouTube channel KAPARDI KNOWLEDGE CLASS. तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं क्लास ट्वेल्थ इतिहास का ईट मनके तथा अस्थियाँ चैप्टर में से हड़प्पा जो सभ्यता है उसके बारे में हम जानेंगे कि हड़प्पा सभ्यता क्या थी। तो यहाँ हम देखते हैं हड़प्पा सभ्यता वर्ष 1924 में दयाराम साहनी तथा राख राखल दास बनर्जी की खोजों के आधार पर जॉन मार्शल ने इस सभ्यता की खोज की घोषणा की थी। किसने खोज की घोषणा की थी? जॉन मार्शल ने इस सभ्यता की खोज की घोषणा की थी। इस सभ्यता के साक्ष्य यानी कि प्रमाण सर्वप्रथम हड़प्पा स्थान से प्राप्त हुए थे। हड़प्पा सभ्यता का जो साक्ष्य है, प्रमाण है, वो कहाँ पे सबसे पहले आपको मिले हुए थे? तो सर्वप्रथम हड़प्पा स्थान से प्राप्त हुए थे। भारतीय पुरात्व पुरातात्विक सर्वेक्षण के डायरेक्टर जनरल कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक कहा गया है। तो भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा गया है? तो यहाँ पे डायरेक्टर जनरल कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के प्रथम डायरेक्टर जनरल कनिंघम थे। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के प्रथम डायरेक्टर जनरल कौन थे? तो कनिंघम थे, है ना। यह सभ्यता भारत, पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान में फैली हुई थी। यह भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता थी। अगर क्वेश्चन आता है भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता कौन थी, तो हड़प्पा सभ्यता भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता थी। इस सभ्यता का काल 2600 ईस्वी पूर्व से 1900 ईस्वी पूर्व था। कब तक था इस काल का? आ, इसका इस सभ्यता हड़प्पा सभ्यता का काल कब से कब तक था? तो 2600 ईस्वी से पूर्व 1900 ईस्वी पूर्व था। इससे पूर्व तथा पश्चात की संस्कृति को आरंभिक तथा परिवर्तित हड़प्पा कहा गया है। इसकी मोहरें सही वस्तु स्थिति का बोध कराती हैं। सेल खड़ी पत्थर पर लिखी लिपि को आज तक नहीं पढ़ा जा सकता है। यह लिपि चित्रात्मक थी। तो अगर पूछा जाए जो हड़प्पा सभ्यता की लिपि थी वो कैसी थी, तो चित्रात्मक थी और सेल खड़ी पत्थर पर लिखी लिपि को आज तक नहीं पढ़ा जा सकता। बालूचिस्तान तथा गुजरात जैसे क्षेत्रों से इस सभ्यता के बाट, पत्थर तथा फलक प्राप्त हुए हैं। इस सभ्यता का पहला खोजा गया शहर हड़प्पा तथा प्रमुख शहर मोहनजोदड़ो था। तो इस सभ्यता का पहला खोजा गया शहर कौन था? हड़प्पा था। और प्रमुख उसमें कौन सा शहर था? मोहनजोदड़ो है। इस सभ्यता में कांस्य धातु से निर्मित वस्तु मिलने के कारण इसे कांस्य युगीन कहा जाता है। तो इस अगर क्वेश्चन आता है छोटे में, अति लघु निश्चित उत्तरी बहुविकल्पीय कि इस सभ्यता में किस धातु से निर्मित वस्तु का प्रयोग किया जाता था, तो कांस्य धातु से निर्मित वस्तु का प्रयोग किया जाता था। और इसको कांस्य युगीन क्यों कहा जाता है? हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युगीन सब क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस सभ्यता में कांस्य धातु से निर्मित वस्तु मिली थी, इसके कारण से कांस्युगीन कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख केंद्र कौन कौन से थे? तो वो निम्न है, जैसे हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, चहुंदड़ो, लोथल, बनावली, ये सब हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख केंद्र थे। हड़प्पा सभ्यता में लोग अपने जीवन निर्वाह के कौन कौन से माध्यम थे, जिन माध्यमों से वो अपना जीवन निर्वाह करते थे? तो हड़प्पा सभ्यता में जीवन निर्वाह के माध्यम निम्न थे। कृषि प्रौद्योगिकी थी, पशुपालन एवं शिकार था, और जो है शिल्प उत्पादन था, व्यापार, व्यापार कह लीजिए पश्चिमी एशिया के साथ व्यापारिक संबंध, मोहरे व मुद्रांकन, ये सारे उनके, और मापतौल, ये सारे उनके जो है जीवन निर्वाह के माध्यम थे। अब हम एक एक को डिटेल में जानेंगे। तो हड़प्पा सभ्यता में जीवन निर्वाह के माध्यम थे कृषि प्रौद्योगिकी। यहाँ की मुख्य खाद्यान्न जो थी फसलों में गेहूं, जौ, दाल तथा तिल प्रमुख थे। यहाँ खेती के लिए बैलों का प्रयोग किया जाता था, जिसका उदाहरण बनावली के मिट्टी के हल के प्रतिरूप में प्राप्त होता है तथा यहाँ एक स्थान पर दो फसलें उगाने के संकेत मिलते हैं। उसकी जब ये जो सभ्यता थी हड़प्पा सभ्यता, तो जो हल मिले हैं बनावली में जो हल मिले हैं उनसे पता चलता है कि जो है यहाँ एक स्थान पर, एक ही स्थान पर दो फसलें एक साथ उगाई जाती थी। इस सभ्यता में अफगानिस्तान के सतुरधई सतुरघई नामक स्थान से सिंचाई के अवशेष मिलते हैं। पशुपालन एवं शिकार, इस सभ्यता के पालतू पशु भेड़, बकरी, भैंस आदि थे तथा हड्डियों के साक्ष्यों से यहाँ जंगली प्रजातियों की भी पुष्टि होती है। पशु पक्षी एवं मछलियों की प्राप्त अस्थियों के आधार पर यहाँ के निवासियों के मांसाहारी होने के संकेत भी प्राप्त होते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता में आपने पशुपालन एवं शिकार, कौन कौन से पशु पाले जाते थे? तो पालतू पशु भेड़, बकरी, भैंस आदि थे तथा हड्डी जो जो हड्डियाँ मिली हैं उनके प्रमाण से जंगली प्रजातियों की भी पुष्टि होती है कि उस समय जंगली प्रजातियाँ भी थी। पशु पक्षी एवं मछलियों की प्राप्त अस्थियों के आधार पर यहाँ के निवासियों के मांसा मांसाहारी होने के भी संकेत प्राप्त होते हैं। अब शिल्प उत्पादन, इस सभ्यता में शिल्प उत्पादन में चहुंदड़ो प्रमुख स्थल था। यहाँ शिल्प में मनके बनाना, धातु कर्म तथा मोहर निर्माण आदि शामिल थे। यहाँ मनकों का निर्माण लाल रंग के कर्नीलियन, जस्पर तथा सेल खड़ी आदि से किया जाता था। प्रिंटिंग जो इसकी है आपकी, ये थोड़ा आपको डल दिखाई दे रही होगी तो मैं बोल रही हूँ, आप समझते चलिए। और व्यापार यहाँ का कैसा था? इस सभ्यता में बाजार एवं कच्चे माल की उपलब्धता एवं पूर्ति के कारण ही व्यापार दृष्टिगत होते हैं।
यहाँ दूर के क्षेत्रों में कच्चा माल प्राप्त करने के लिए व्यापारिक केंद्रों के आसपास बस्तियाँ बनाई गई थी, जैसे अफ़गानिस्तान में सतुरधई के समीप नीली लाजवर्त मणि प्राप्त करने के लिए। पश्चिम एशिया के साथ व्यापारिक संबंध, हड़प्पावासी सुदूर अरब प्रायद्वीप से वस्तुओं का आदान प्रदान करते थे। हड़प्पा सभ्यता से संबंधित एक परत चढ़ा मर्तबान ओमान से मिला है। मैसोपोटामिया में हड़प्पा के लिए मेहलुआ शब्द का प्रयोग किया जाता था। मैसोपोटामिया में हड़प्पा के लिए मतलब हड़प्पा के लिए मेलुआ शब्द का प्रयोग किया गया है। दिलमुन के स्थानीय बाट हड़प्पाई बाट प्रणाली पर आधारित थे। दिलमुल के स्थानीय जो बाट हैं वो हड़प्पा हड़प्पाई बाट प्रणाली पर आधारित थे। मोहरे और मुद्रांकन, हड़प्पा सभ्यता की सेल खड़ी मोहरें आकार में चौकोर होती थी, जिन पर भैंस, बाघ, बकरी तथा हाथी जैसे पशुओं की आकृतियाँ अंकित होती थी। हड़प्पा मोहरों और मुद्रांकनों का प्रयोग लंबी दूरी के संपर्कों को सुविधाजनक बनाने के लिए किया जाता था। मुद्रांकन से किसी अन्य जगह भेजी गई वस्तु की सुरक्षा और भेजने वाले के विषय में सूचना मिलती थी। मापतौल, हड़प्पा सभ्यता में मापतौल के लिए बाटों का प्रयोग किया जाता था। बाटों के निचले मानदंड आधारी तथा ऊपरी मानदंड दशमलव प्रणाली का अनुसरण करते थे। सभ्यता में मातृ देवी अघ्य शिवलिंग, अब इनकी जैसे जो हड़प्पा सभ्यता की सामाजिक व्यवस्था क्या थी, हड़प्पा सभ्यता की सामाजिक व्यवस्था को निम्न रूपों में समझा जा सकता है। अब वीडियो आपको क्लियर होगी, प्रिंटिंग भी आपको क्लियर होगी। तो जीवन शैली कैसी थी, यहाँ समान जीवन की उपयोगी वस्तुएँ पत्थर अथवा मिट्टी जैसे पदार्थों से बनाई जाती थी तथा विलासितापूर्ण जीवन में कीमती धातुओं का प्रयोग किया जाता था, जैसे फयान से बने लघु पात्र आदि। हड़प्पाई समाज में धार्मिक प्रवृत्तियाँ, इस सभ्यता में मातृदेवी, आज्ञ शिव लिंग तथा प्राकृतिक तत्वों की पूजा की जाती थी। मोहरों पर बने अनुष्ठान के दृश्यों से धार्मिक आस्थाओं और प्रयासों का अनुमान लगाया जा सकता है। यहाँ पालथी पलथी मारकर बैठे हुए योगी को आज्ञ शिव माना गया है। शवाधान की प्रक्रिया, हड़प्पा स्थलों से मिलने वाले शवाधानों में समानता मृतकों को गर्तों में, यहाँ पे शवाधान की प्रक्रिया मतलब जब व्यक्ति मर जाता था तो क्या कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती थी, दफनाया जाता था, जलाया जाता था कि क्या किया जाता था। तो हड़प्पा स्थलों से मिलने वाले शवाधानों में सामान्यतः मृतकों को गर्तों में दफनाया जाता था तथा राजकीय शवाधान पिरामिडों में किए जाते थे। जो बड़े-बड़े होते थे, बड़े-बड़े व्यक्ति मरते थे तो उनको पिरामिडों में उनका शवाधान पिरामिडों में किया जाता था। अतः पिरामिड और गर्त दोनों समाज की उच्च एवं निम्न, निम्न वर्ग की आर्थिक भिन्नता की परिपुष्टि करते हैं।
ये भी पता चलता है कि वहाँ पे उच्च एवं निम्न वर्ग की भिन्नता थी। यहाँ की कुछ कब्रों में मृद भांड तथा आभूषण मिले हैं, जो इस ओर संकेत करते हैं कि इन वस्तुओं को मृत्यु उपरांत प्रयोग किया जाता है। हड़प्पा सभ्यता में समाधान की तीन पद्धतियाँ प्रचलित थी। हड़प्पा सभ्यता में समाधान की कितनी पद्धतियाँ प्रचलित थी? तो तीन पद्धतियाँ प्रचलित थी, पूर्ण समाधान, आंशिक समाधान और शवदहन।